ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਦੁਪਹਿਰ।
हेलो फ्रेंड्स, मैं रूपाली रुपिंदर एच ब्यूटी salon में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपने नो makeup MAKEUP look करना चाहते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि हम जब भी makeup पार्लर से कराते हैं हम फेस वॉश कर लेते हैं, तो हम क्या करें, कैसे makeup करें, बिल्कुल सिंपल सा लगे, अवर ना लगे, ज़्यादा ब्लश ना हो, ज़्यादा आइज़ makeup ना हो एंड सेटल सा makeup हो, तो अपनी आपको ये वीडियो बहुत काम आने वाली है। मैंने बहुत सिंपल वे से makeup किया है and very easy, seriously trust me. SIM अगर आप इसको मैंने कोई filter नहीं यूज़ किया हुआ, विदाउट filter अगर आप देखेंगे makeup नो makeup look है, कुछ अवर नहीं नज़र आ रहा है एंड वेरी सिंपल टेक्निक से किया है। आप किसी भी फाउंडेशन के साथ इस ट्रिक के साथ कर सकते हैं and very easy, very settle, no over makeup, बाहर निकल के <laughs> इतना नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा किया हुआ है। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी please like and share and subscribe my channel. Thank you so much. और प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, आपको पता चल जाएगा कि इसमें बहुत कुछ नहीं है, बहुत सिंपल टेक्निक्स है।
सो, सबसे पहले हमने अपने स्किन को वॉश किया है, फिर हमने यूज़ किया है एवेनो का मॉइस्चराइज़र।
और जिस टेक्निक से मैंने किया आप एक बार करके देखिएगा और अगर आपको अच्छा लगे please like and share.
अच्छी तरह से मॉइस्चराइज़र करने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरी लिपस्टिक तो उतरी ही नहीं है, तो मैंने एक वाइप्स लेके अच्छी तरह से अपनी लिपस्टिक को उतारा।
Thank you.
लिपस्टिक को जब हमने उतार लिया उसके बाद मैंने दोबारा से मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है अपने फेस पे अच्छी तरह से। आप मॉइस्चराइज़र कोई भी ले सकते हैं। आ, मेरी स्किन जो है ड्राई है तो मैंने बहुत अच्छी क्वांटिटी मॉइस्चराइज़र लगाया है। उसके बाद मैंने आईब्रो जेल फिलिंग दी है। उसके बाद हमने यूज़ किया है आईब्रो जेल फिलिंग, जो हमने यूज़ किया एनास्टासिया की यूज़ की है, ब्रश के साथ हम यूज़ कर रहे हैं, लाइटर ब्राउन कलर है ये। आप अपने फेस के हिसाब से, अपने हेयर कलर के हिसाब से अपने आईब्रो फिल कर सकते हैं। तो आईब्रो फिलिंग के बाद मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, हमने यहाँ पर प्राइमर जो है स्किप किया हुआ है क्योंकि मेरी स्किन बहुत अच्छी हाइड्रेट थी। मैंने एक दिन पहले फेशियल करवाया था, तो बहुत अच्छी हाइड्रेशन की वजह से मैंने जो मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है वो मैंने डबल क्वांटिटी में यूज़ कर लिया है। आप प्राइमर ज़रूर लगाएँ अगर आपकी स्किन ड्राई है, मेरी स्किन बहुत ड्राई है। उसके बाद हमने कलर करेक्टर लगाया। कलर लगा, करेक्टर लगाने के बाद मुझे याद आया कि मैंने अपनी अंडर आइज ड्राइनेस बहुत ज़्यादा रहती है, तो मैंने सीटाफिल की अंडर आई क्रीम यूज़ की है। फिर ऑरेंज कंसीलर लगाया, देन यूज़ द नार्स का फाउंडेशन एंड देन सनस्क्रीन। इसको हमने मिक्स करके लगाना है। This is the main trick. बहुत अच्छा स्मूथ ड्यूई सा इफेक्ट आएगा, बहुत पैची फेस नहीं लगेगा, बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं लगता कि आपने फेस पे बहुत कुछ लगा लिया है। तो आपको जो फेस की शाइन है वो भी अच्छी रहती है और ड्यूई सी लुक आ जाती है। सो, हमने क्रीज ना पड़े तो यहाँ पर हमने यूज़ किया है पाउडर। मैंने पूरे फेस पे पाउडर यूज़ नहीं किया because my skin is dry.
उसके बाद हमने एक शेड लेके पूरे आइज़ पे लगा लिया है ब्राउन कलर। दोनों आइज़ पे हमने लगाने के बाद सेम शेड। तो कॉर्नर्स में हमने maroon and brown shade use किया है ताकि जो makeup है मुझे बहुत लाइट चाहिए, नो makeup MAKEUP look चाहिए और makeup अच्छा भी लगे। विदाउट एडिटिंग दिस वीडियो, इसमें कुछ भी एडिट नहीं किया गया है, कोई कंसीलर एक्स्ट्रा यूज़ नहीं किया गया, जो है आपके सामने है। आपने बहुत सी वीडियोस देखी होंगी। अब हमने लगाया है मेटेलिक शेड। आप कोई भी मेटेलिक शेड यूज़ कर सकते हैं अपनी ड्रेस के हिसाब से, गोल्डन, पीच, पिंक, आप जो भी यूज़ करना चाहें। उसके बाद मैंने कंटोरिंग की है, बहुत लाइट पाउडर कंटोरिंग की है। आप क्रीम कंटोरिंग भी कर सकते हैं, बहुत लाइट रखी है क्योंकि मुझे अपने फेस पे बहुत ज़्यादा ब्राउनिश टोन नहीं पसंद। फेस के हिसाब से आप कंटोरिंग करें। उसके बाद मैंने पिंक एंड ब्राउन शेड लेके ब्लशर यूज़ किया है, हाइलाइटर यूज़ किया है एंड नोज़ पे हाइलाइटर लगाया है। आपने कोई भी प्रोडक्ट जो लेना है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मत लें, बहुत लिमिटेड लें उस चीज़ को, नहीं तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उसको ब्लेंड करने में और उसको सेटल करने में। हमने नार्स की लिपस्टिक लगाई है एंड मस्कारा यूज़ किया है। नो लैशेज़, विदाउट लैशेज़ मैंने आइज़ पे आ, हमने जो लुक दी है नो लैशेज़ है। अगर आप लैशेज़ लगाना चाहते हैं नेचुरल लैशेज़ यूज़ कर सकते हैं। एंड मुझे अपनी आइज़ खाली खाली लग रही है तो मैंने काजल यूज़ किया है। आप कोई भी काजल यूज़ कर सकते हैं। अगर आइज़ बिग हैं तो ब्लैक, अगर छोटी हैं तो वाइट या स्किन। इनग्लॉट का मैंने काजल यूज़ किया है। बहुत स्लीक सी लाइन बनाई है मैंने, उसको ब्लेंड नहीं किया बिकॉज़ मुझे स्लीक ही लाइनर चाहिए था। सो, इसके बाद हमने विदाउट विंग आईलाइनर यूज़ किया है। आप कोई भी आईलाइनर लगा सकते हैं स्लीक सा, जो आपको नो makeup MAKEUP look का इफेक्ट दे और आइज़ भी अच्छी लगे। इसके बाद मुझे लगा कि मैंने मेरी लिपस्टिक जो है ना बहुत लाइट लग रही है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा रेड शेड मिक्स किया और अपने फेस पे makeup सेटिंग यूज़ किया है। हेयर स्टाइलिंग समझ ही नहीं आ रही, लूज़ करूँ या बंद करूँ या पोनी करूँ। सो मैंने सब ट्राई किया एंड यहाँ मैं अपनी लिपस्टिक का कलर चेंज कर रही हूँ। थोड़ा सा रेड टोन मिक्स दिया, बहुत ब्लड रेड मुझे नहीं चाहिए था। तो आ, मैंने इसके बाद अपने हेयर को ओपन ही कर लिया क्योंकि मुझे लूज़ ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। गाइज़ आपने बहुत सारी वीडियो देखी होंगी, इसमें बहुत सारी एडिटिंग की होती है, इसमें कुछ एडिटिंग नहीं है, makeup सेटिंग मैंने दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए please like and share. Thank you. तो ये वीडियो मैंने फ़िल्टर के साथ बनाई है, आप देख सकते हैं। Hope you guys like it. Thank you.